आज आप सभी का इस वीडियो के अंदर सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाले सवाल का आंसर होगा कि हम अपने WhatsApp से किसी को भी लोकेशन कैसे भेजें। दूसरा सवाल है कि हम अपने WhatsApp से किसी को Live Location कैसे भेजें। और तीसरा मैं आपको एक बोनस तरीका बताऊंगा जो कि इसी वीडियो के अंदर है, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। अगर आप सभी ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक कर दीजिएगा। अगर आप अभी चैनल पे नए हो तो Subscribe कर दीजिएगा और घंटी को ऑन करना मत भूलिएगा। जैसा कि अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हम अपने दोनों फ़ोन के अंदर WhatsApp ओपन कर चुके हैं। यहाँ पे मैं इसके अंदर भी इस वाले चैट को ओपन कर लेता हूँ। तो दोस्तों अगर आप किसी को अपना Live Location भेजना चाहते हैं, उससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप सिर्फ अपना लोकेशन भेजना चाहते हैं कि अभी आप कहाँ पे हो, वो चीज़ अगर आप किसी को भेजना चाहते हैं तो आप आराम से भेज सकते हैं। यहाँ पे आपको एक पिन वाला जो ऑप्शन दिख रहा है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन खुलेंगे। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा लोकेशन का, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अभी आप जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शन है, एक शेयर Live Location का और एक सेंड current location का। तो अगर आप सिर्फ current location share करोगे तो यहाँ पे आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे देखिए अभी आप कहाँ पे हो, इस बंदे के पास मैसेज पहुँच चुका है। आपका current location जो अभी आपका है, जो कि यहाँ पे बता रहा था कि आप अपने फ़ोन से सिर्फ सात मीटर की दूरी पे हो, तो वो यहाँ पे आप इस तरीके से भेज सकते हो। दूसरा तरीका दोस्तों, अगर आप किसी को अपना Live Location भेजना चाहते हो कि मतलब आप कहाँ पे हो अभी और आपका जो दोस्त है वो कहीं और है और आप दोनों को एक जगह पहुंचना है, तो उस जगह पे आपका Live Location काम करेगा। अगर आप इधर उधर घूम रहे हो तो आपका मोबाइल भी बता देगा कि अभी ये बंदा यहाँ पे एग्जैक्ट खड़ा है। तो Live Location भेजने के लिए फिर से यहाँ पे ये जो पिन वाला आइकन है इसके ऊपर क्लिक कीजिए, लोकेशन का एक ऑप्शन दिखेगा, इसके ऊपर आप क्लिक कीजिए और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा शेयर Live Location, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। अब देखिए यहाँ पे आपका Live Location रेडी हो चुका है। तो यहाँ पे आप कितने देर के लिए अपना Live Location अपने दोस्त को भेजना चाहते हो वो सेलेक्ट कर लो। तो मैंने यहाँ पे पंद्रह मिनट सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे आपको सेंड पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे ये आपका Live Location चला जा चुका है, देख सकते हैं। यहाँ पे व्यू Live Location पे क्लिक करके ये आपका Live Location देख सकता है। अगर आप दोनों एकदम एक्यूरेट आपस में कनेक्ट होना चाहते हो तो मैं आप सभी से एक, एक बात कह दूं कि अगर आप दोनों आपस में जल्दी मतलब रास्ता खोजना चाहते हो तो दोनों को ही Live location share कर लेना। इससे होगा क्या कि आपको तुरंत एकदम, अभी मैं बताऊंगा क्या होगा। तो यहाँ पे Live location पे आप भी क्लिक कीजिए, ओके पे क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे ये डिसेबल है तो इसे ऑन कर दीजिएगा, ठीक है। और यहाँ पे शेयर Live location पे क्लिक कीजिए, कंटिन्यू पे क्लिक कीजिए और आप भी 15 मिनट के लिए सेंड कर दीजिए। तो अब दोस्तों अगर आप दोनों ने Live location share कर दिया, यहाँ पे दोनों का प्रोफाइल इसमें दिखने लगा। थोड़ा सा जूम करिएगा तो दोनों का लोकेशन भी एग्जैक्ट आपको बताने लगेगा कि आप दोनों कहाँ कहाँ हो। देख लो, ये तब हुआ जब आप दोनों ने Live location share किया। एक लोग शेयर करते हैं तो एक का ही डिस्प्ले करता है यहाँ पे डीपी। तो यहाँ पे देख लीजिए, इधर उधर हिलोगे भी तो आपको ये एग्जैक्ट बता देगा कि अभी ये बंदा यहाँ पे खड़ा है और आपस में जाकर दोनों को ही मिल सकते हो। तो ये आप तरीका जान चुके होंगे। अब दोस्तों अगर आपको इतना नहीं करना है, एकदम सिंपल सा और साधारण सा करना है, तो यहाँ पे मैं एक तरीका आपको बोनस में बता दूं। अगर आप किसी को Live location भेजना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको क्या करना है, अपने फ़ोन के अंदर गूगल असिस्टेंट चालू कर लेना है, सेंड my location. अब यहाँ पे आप अपने कॉन्टैक्ट को सेलेक्ट कर लीजिए। अब यहाँ पे आप जरिया सेलेक्ट कर लीजिए कि किस ऐप से आप भेजना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पे WhatsApp चाहूँगा। यहाँ पे जो आपका लोकेशन है वो आ चुका है, तो यहाँ पे आपको सेंड पे क्लिक कर देना है और ये यहाँ पे पहुँच चुका है। अगर ये बंदा इस लिंक पे क्लिक करेगा तो जो इस फ़ोन का लोकेशन होगा वो यहाँ पे शो होने लगेगा। देख लीजिए कि यहाँ पे इस फ़ोन के अंदर जो जीपीएस है वो काम करने लगा और इस फ़ोन का लोकेशन इस फ़ोन के अंदर बताने लगा। तो इस तरीके से आप सभी अपने WhatsApp के माध्यम से या गूगल असिस्टेंट के माध्यम से किसी को भी Live location भेज सकते हो। तो दोस्तों यही तीन कुछ तरीके हैं जिनका इस्तेमाल करके आप सभी WhatsApp के माध्यम से कह लो, गूगल असिस्टेंट के माध्यम से कह लो, आप किसी को भी Live location भेज सकते हैं और उसका भी मंगवा सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो ज़रूर से इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए होंगे तो SUBSCRIBE कर लीजिएगा और घंटी को ऑन करना मत भूलिएगा।